जी तो विटा एट हूं की जो ऑर्गेनिक के स्टिए उस में फिर्स चप्टर है बेन्जीन का apartстранि का फॉसुट हल्ड लान एयरुमेटिक कमपाउन्ट यहां बेने स्टार्ट बेंजीन रिंग C6H6. बताना है, पहली चीज़ के बेंजीन के अंदर इच कार्बन इज इच कार्बन इज SP2 हाईबरिडाइज हर कार्बन SP2 हाईबरिडाइज सिंपल से वे मैं आपको निशानी यह बता देता हूँ जब कार्बन वैसे मैंने अब पर इसका फॉर्मूला बताया हुए number of attached items plus number of loan pairs लेकिन carbon के case में इस से भी एक असान चीज है कि अगर carbon triple bond बना रहा होगा तो SP hybridize होगा जब carbon एक double bond मतलब एक pi bond बना रहा होगा मतलब एक double bond बना रहा होगा तो वो SP2 hybridize होगा तो जब carbon सारे single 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 bond बना रहा होगा तो फिर वो SP3 hybridize होगा तो बेंजीन के अंदर बेटा each carbon is involved in the double bond हर carbon double bond बना रहा है तो each carbon is SP2 hybridize मतलब हर बेंजीन के अंदर हर carbon का एक S orbital और दो P orbital mixing में involved है अच्छे दी मैं एक और जगह एक मिनट बेटा मैं एक जगह लिंक सेंट नहीं किया वेट आ मिनट अच्छे दी दूसरी चीज़ बेटा आप से आप ने इसमें एक तो hybridization बता दी दूसरी चीज़ आप बॉंड एंगल बताएंगे कि याप बॉंड एंगल कि देखें यह जो बॉंड एंगल है ना है यह 120 है 121 इंगल इस 120 डिगरी ठीक है जी को अश्ते बाद हैं यह बताएंगे घल स्ाइव ऐच कारबन इज इन आप गार्बन देखें पाई बॉण्ट बना रहा है हर कार्बन पाई बॉण्डिंग में इंवॉल्ड है इच कार्बन एज इनवॉल्ड इन पाई बॉ नीं ठीके जी और जब भी देखें कार्बन SP2 hybridize होना और 120 angle बना रहा हो तो यह जो carbon के साथ 3 atoms अटेच हैं यह same plane में आ रहे हैं एक ही plane में हैं क्यों carbon जब SP2 hybridize होगा तो इस time वो planar molecule का जो है न वो planar molecule होगा मतलब वो उसके 3 atoms जो carbon के साथ 3 atoms लगे होएं यह एक ही plane में आएंगे एक और 30 पे जो बड़ी important है वो यह कि बेंजीन के structure के अंदर यह जो pile electrons है यह fix नहीं है यह de-localize है ठीक है तो आपने यह बताना है कि de-localization of pile electrons in the benzene ring de-localization of pile electrons बेंजीन के अंदर यह pile electrons de-localize है यही reason है बेटा कि हम बेंजीन में जो इन alternate devils bonds को हम ring से show करते हैं ring का मतलब है कि यह pile electrons continuously move कर रहे हैं अच्छा अब एक और चीज़ भी सुनने कि benzene जो है वो एक बहुत stable molecule है अगर आप से को यह पूछे कि why benzene is a stable molecule तो इसका simple सा अंसर यह होगा बेटा कि due to the de-localization de-localization of pile electrons pile electrons की de-localization की वरे से और अब यहां से एक और concept अब जहन में आ जाएगा बेटा वो यह के benzene कभी भी नहीं चाहेगा कि अपनी stability को lose करे stability कैसे lose करेगा अपना ring कभी भी rupture नहीं होने देगा benzene की कोशिश यह होगी कि वो addition reaction ना दे ठीक है क्योंकि अगर benzene बेटा अपना ring rupture करेगा या अपना ring तोड़ेगा ring तोड़ने का मतलब है pie bond तोड़ेगा तो वो unstable हो जाएगा राइट तो इसलिए benzene कभी भी नहीं चाहेगा कि वो अपने ring को break होने दे तो इसलिए आप यहां पर से important line यह लिखेंगे कि benzene gives substitution reaction readily benzene की कोशिश यह होती है कि वो substitution reaction readily दे बड़ा substitution reaction का यह मतलब होगा कि benzene के साथ यह जो hydrogen लगे हुए है ना इन hydrogen को आप substitute करेंगे ठीक है जी यह hydrogen substitute होंगे अलबता benzene gives addition reaction लेकिन वो reluctant होता है इतना readily नहीं देता आप condition देंगे तो addition reaction भी देदेगा पाई बॉन तोड़ देगा लेकिन readily वो substitution reaction देता है अब आ जाते हैं जी benzene की itself nature क्या है benzene खुद electrophile है या nucleophile है तो याद रखें मैटा benzene का इस तरह का structure होता है देखें यह है आपके पास benzene यह और इसमें जो पाई लेक्ट्रोंज है ना इन्होंने पर एक ring बनाया हुए उपर और एक ring मीचे तो यह पाई लेक्ट्रोंज ने benzene को sandwich किया हुआ है थीक है benzene को sandwich किया हुआ है जो के अब आपको नजर आ रहा होगा कि benzene जो है उसको उपर और रीचे से जब पाई लेक्ट्रोंज ने sandwich किया हुआ है तो benzene एक nucleophile के तोर पर act करेगा आपको बेटा मैंने वैसे निशानी बताई हूए या nucleophile के निशानी क्या होती है उसके उपर loan pair होता है या उसके उपर negative charge होगा या same atoms के दरमियान double या triple bond होगा तो आप देख सकते हैं benzene is a nucleophile क्योंकि इसमें दो same atoms के दरमियान double bond आ रहा है ठीक है तो benzene nucleophile होगा अब यहां से अब ज़रा एक और चीज़ नोट करें अगर benzene nucleophile है तो इससे reaction करने कौन आएगा nucleophile तो nucleophile से reaction नहीं करता ना तो इससे reaction करने आएगा electrophile E का मत्तब है electrophile तो benzene के साथ कौन reaction करेगा जी electrophile reaction करेगा और benzene आपको मैंने कहा है कि यह substitution reaction देता है ना तो इसके लिए benzene जो reaction देगा वो electrophilic substitution reaction आप इनके hydrogen को substitute करके यहां different groups लगाएंगे तो यहां से बेटा हमने अब reaction स्टार्ट करने ठीक है अब देखें सबसे पहला reaction हम बेटा करते है फ्रीडल क्राफ्ट का जो कि आप लोग ने काफी दफ़क किया बस उसको हम जल्दी से गुजार देते हैं फ्रीडल क्राफ्ट क्राफ्ट अल्कारलेशन है फ्रीडल क्राफ्ट reaction यह बटा दो टाइप्स के हैं एक को आप कहते हैं आलकारिशन है और दूसरे को आप कहते हैं एपर यहाँ अलकारलेशन में बटा यह होगा कि आप बयंजीन में ना 오ka य्ट इंट्रोप introduce करवाएंगे फ़र एक्जेंपल पहले अलकाइलेशन को देख लें ये बेंजीन है जी आपके पास और इसमें आपने अलकाइल ग्रूप introduce करवाना है ये जी कैटलिस्ट याद रखिएगा AL, CL3 और हीट करेंगे जी ठीक है तो आपको कैटलिस्ट तो देना ही होगा हीट भी देना ही होगी ठीक है और फिर जाकर रियक्शन होगा और अब रियक्शन क्या है बड़ा सिंपल है कि यहां से बेटा HCL निकल जाएगा और तो यह जो अलकाइल ग्रूप है ना CH2 CH3 यह एच की जगह आए जाएगा यह आएगा एच की जगह CH2 CH3 और साथ में HCL इसका नाम है एथाइल बेंजीन तो देखे ने बेंजीन के साथ आपने कौन सा ग्रूप लगाए बेटा एलकाइल ग्रूप लगाए इसी प्रिके से देखे हैं वो आपको क्वेस्टन क्या पूछेगा एक्जैम में यह पूछ सकता है कि यह बेंजीन द लगें ना यह बेंजीन से इन दी प्रेद्डाट अफ एल च्री और हीट आप से क्वेस्टन यह पूछेगा जी कि आप इसके रियेज़न्ट का नाम बताएं कहेंगा जी रियजेंट क्या है मतलब बेंजीन ने किस से रियक्शन किया तो आप ज़रा सोचें क्या रियजेंट होगा किस के साथ बेंजीन रियक्शन करेगा तो यह चीज जिस तरह उपर क्या रियजेंट था बेटा इसका नाम था क्लोरो एथेन उपर रियजेंट है ना इसका नाम है chlorophyll azhine ब læंजीन इससे reaction करेगा तो ethyle बैंजीन बन गया ना इसे प्रीकिसे कि बैंजीन किससे reaction करेगा वो रियजेंट क्या है कि जिससे यह बनेगा हमारे थो बैटा देखिये हाँ इस प्रेसे होगा मैं बितात। नो सही बिता रहीं आप! जहां से बेटा बेंजिन, कबॉन्ड बन रहा होगा न में वहां से कटकरेंगे। जहां बेंजीन कार्बन के साथ एटेच होगा, महां से टटकरें,DOT बना रहे हुं इसके साथ हैलोगन लगा इंदा रहा हुँ. तो देखिए क्या होगा, यह आपका असल में CH3 है, यह बटा CH है, यह CH2 है, यह CH2 है, यह CH3 है सेकिन्ड कार्पन पर आप हेलोजन लगा रहें, यह होगा जी, CH3, CH, CL, CH2, CH2 and CH3 यह देखें, यह H है न, तो यह आपने असल में HCL यहां से निकाल लिया है यह आपके पास, अलकाइल गुरुप लग गया है, आपने यह चीज़ देखनी है, कि अगर बेंजीन के साथ alkyl group लगा हुए न तो मैं परिशान होने की जरूरत नहीं है बस जहां पर alkyl group लगा हुए बंजीन और वहां से carbon carbon bond तोड़े उसके साथ halogen लगा दे वो आपकी alkylation होगी ठीक है acylation पर आजे जी acylation क्या होती है फिर mechanism बाद में करते है बदा acyl group कहते किसको है acyl group कहते हैं कि when alkyl group alkyl group is attached with carbon ion आपका जो alkyl group है न वो carbon ion के साथ alkyl कोई भी हो सकता है ethyl, methyl, profile आपकी मर्जी है मतलब यह होना चाहिए CH3, C double bond O या बिटा CH3, CH2, C double bond O इसको आप acyl group बोलते हैं this is the acyl, ठीक है अब reaction कैसे होगा देखें CH3, C double bond O अच्छा इसके साथ आप halide लगाएंगे क्योंकि मैंने acylation करना है तो acyl hyalide पुरा इसको कहते हैं जर्नल इम acyl hyalide तो CL बटा लगाँगा और इसका अगर आपने अपना नाम देना है इसको बोलते है ethanoil koloride, ethanoil, O Y L बटा acyl जो family है ना उसके लिए आप O Y L लगाते हैं O Y L आप acyl family को represent करने के लिए तो ethanoil koloride, reaction कैसे होगा जी वही AL CL 3 और आपने heat करना है और यहां से बटा आप H को निकाल लेंगे और बेंजीन के साथ direct C double bond O CH 3 होगा, पर यह जरा चीज़ नोट कर लें, यह थोरा सा इसमें बच्चे तंग होते हैं, वो यह कि जब बेंजीन के साथ directly C double bond O लगा होगा ना, जब बेंजीन के साथ directly C double bond O लगा होगा, तब आपने उसको क्या कहना है, acylation, क्या बोलने हैं आपने उसको acylation, अब यह बटा आपसे ऐसे पूछ सकता है, बटा आप लोग मैंने unmute इसलिए किया कि आप लोग direct मुसे question पूछें, मैं आपके अ अब आप से पूछा जाता है जी कि बताएं इस reaction का नाम क्या है, तो आप पहरे तो देखेंगे कि जी बेंजीन के साथ direct C double bond O लगा होगा है, और आगे अलकाइल गृूप है, बेंजीन के साथ जब direct C double bond O लगा हो ना, तो इसको acylation बोलते हैं, क्या बोलते हैं, acylation, ठीक है अब कौन सा ये reagent कौन सा होगा, अगर वो कहते जी आप reagent का नाम बताएं ना, बेंजीन से reaction किसका होगा, तो आपने फिर वही काम करना है बटा, जहां बेंजीन और कार्बन वाले bond तोड़ें, और इस कार्बनाइल के साथ हेलोजन लगा दें, मत्तब CH3 है, CH2 है, CH2 है, CH2 bond O और CL, यह होगा, CL, C double bond O, CH2, CH2 and CH3, और यहां से देखें, यह HCL निकल जाएगा, ऐसे, ठीक है, तो दिस इस acylation, मैं आपको जल्दी से करा देता हूं इन दोनों का, मैंकनिजम क्योंके दोनों का सेम है, देख लें, बटा मैंकनिजम दोनों का सेम है, मैं आपको acylation का कर देता हूं, ठीक है, CH3, C double bond O, CL, और जो catalyst ने पहले उससे reaction होगा, देखें, पहले step में क्या होता है, generation of electrophile, हम ना electrophile generate तरवाएंगे, generation of electrophile, reason is, बटा कि जो बेंजीन है, बेंजीन तो आपको पता है, nucleophile है, nucleophile है ने बेंजीन, इसके अंदर carbon carbon double bond हा रहा है, pie electrons, same atoms के दर्म तो इसलिए अगर बेंजीन से reaction करवाने हैं, तो you need a strong electrophile, बेटा कैसे होगा, कि आपने जो आपका reagent था, reactant, ethanol chloride, catalyst से reaction करेगा, ALCL3 से, अब देखें, आप सब को पता है, ALCL3 एक electron deficient है, right, क्योंकि इसका octet complete नहीं है न, aluminum का, तो ये chlorine क्या करेगा, बेटा, chlorine, chlorine जो बेटा है, negative bond बनाएगा, क्यों, क्योंकि aluminum का octet complete नहीं है, ठीक है, और यहाँ से बड़ा देखेंगा, ये chlorine slightly negative, carbon is slightly positive, अच्छा अब इस तरह हो रहा है, कि जो ALCL3 है न, ये chlorine को पनी तरफ खेंच रहेगा, ALCL3 chlorine को पनी तरफ खेंच रहेगा, तो होगा क्या ultimately, ये bond ही break हो जाए, हेट्र क्योंकि chlorine is more electron negative न, तो वो carbon carbon का electron ले जाएगा, तो आपके पास ये बनेगा, bond यहाँ से तूट जाएगा, ये ऐसे करके, तो CH3, C double bond O positive, और आपके पास ये बनेगा, ALCL3, तो देखें, ALCL3 ता लेकिन एक CL negative इसमें add हो गया, तो मैं इसको लिखूंगा, ALCL4 minus, ये बटा आपक electrophile बना है, जिसमे कार्बनाईल कार्बन पर प्लस चार्ज है, अब आपने mechanism करना है, ये देखें, ये आपके पास पाइलेक्ट्रों थे, और ये आपके पास बटा इलेक्ट्रों आ गया है, this is the electrophile, तो ये पाइलेक्ट्रों इस इलेक्ट्रों को पर attack करेगा, इसे करेगा, जब ये पाइलेक्ट्रों अटेक करेगा, तो रिंग रप्चर होगा न, क्योंकि देखें, ये पाइलेक्ट्रों बॉंड बनाना चाहरे है, तो असल में कितने पाइलेक्ट्रों थे, तो वन थर्ड मतलब थ्री पाइलेक्ट्रों है, त्री पाइलेक्ट्रों है, और एक पा कि देखना यहां पर यह मैं को रप्चर कर रहा हूं अच्छा है कि जो ग्रीन वाला पार्ट है ने बेटा जो पाई बॉंड था यह सिग्मा बॉंड में कंवर्ट होने जा रहा है एच तो पहले से लगा हुआ और यह देखो यह आगे अदर अब देखें यह अंदर जो आपका पाई बॉंड था यह वाला ग्रीन यह बाहर सिग्मा बॉंड में चला गया तो अंदर डेफिशन्सी होगी है ना इस लिए बेंजीन ड्रिंग के अंदर प्लस चार्ज जालना लाजमी है आप इसे अकसर बच को मैं आपके इसानी के लिए ऐसे लिखता हूं अब पता है क्या होगा बेटा यह जो सियल माइनस है ना इसके उपर जो क्लूरीन पर लोन प्रेर है यह हाईडूजन के साथ बॉंड बनाएगा और यह कार्बन हाईजन बॉंड दबारा अंदर ठीक है अच्छा मैं आपको बता है पहले बता है यह एरो हमारे स्लिबस में ड्रॉब करना लाजबी नहीं है तो यह आप स्किप कर सकते हैं अब आपके पास क्या बनेगा देखिएगा अब आपके पास यह बनेगा कि यह सी डवल बॉंड ओ सी एश त्री हो गया और बटा यह एच्छी एल निकल जाए नाइट्रेशन बेंजीन में कंडिशन बड़ी इंपॉर्टन है नाइट्रेशन कहते हैं कि आपने बेंजीन के अंदर अनो टू गृूप को इंट्रिउस करवाना है तो पहले इसका रियक्शन देख लें और कंडिशन भी बेटा यह आपके पास बेंजीन है और इसमें नाइट्रिक एसिट का फॉर्मिला क्या होता है एच और यह अजा रहा है और इसको क्या बोलते हैं नाइड्रो बंजीन इसकी क्या बोलते है जी नाइट्रो बेन्जी अब पीटे दिखेएं यह जो नाइट्रो बेन्जीन नाइट्रो बेन्जीन जो है अगर मैं यही पर बैटा आग comprend कि मिलिंड कर दीता मैं नाइट्रो बेंजीन जो है इसकी रिडेक्शन करना चाह रहा हूं NO2 को NS2 में कनवर्ट करना चाह रहा हूं तो इस इस दिडेक्शन ना, इसके लिए मुझे एक reducing agent चाहिए, क्या चाहिए reducing agent बटा इसके लिए एक special reducing agent वो आपको याद रखना होगा कि जब भी नाइट्रो बेंजीन को आपने इसका नाम भी याद रखने बटा इसको कहते हैं फिनाईल एमाइन जब बेंजीन के साथ एनेश टू गरूप लगा हो तो इसको फिनाईल एमाइन बोलते हैं और इसकी रिडेक्शन कैसे होगी एनो टू को एनेश टू में कैसे बाक्स मिलेंगे आपने जो रिड्यूसिंग एजेंट यूज करना है वो टेन प्लस कंसेंट्रेटर एचल यह बटा आपको एटॉमिक हाइड्रोजन बना कर देंगे ठीक है वैसे कितने हाइड्रोजन यहां से रिलीज होंगे मैं आपको बता देता हूं अगर आप एक्वे इन चीज़ याद रखी है फिर सुनने कि नाइट्रो को एमाइन में कंवर्ट करना है तो आप कंसेंट्रेटिड नाइट्रिक एसिट प्लस टिन लेंगे ठीक है अच्छा बटा सम टाइम आपको वह कह देता है कि आप इस नाइट्रेशन इन बेंजीन में ना इसका डिटेल मेकनिसम बताए और पता है इसका एलЕक्ट्रौफाायल कैसे जनेरेट हो तो अब जरह इसके मैकनिसम की बात कर लेके किसका मैकनिसम कैसे होगा यह देखें मैकनिसम अफ नाइट्रेशन इसमें देखें पहले तो भाई आपने वही पताना है कि गेनरेशन और एक्टरॉफाइल जेनरेशन और पहले जनरेट कर वाएंगे वह रियक्शन आपको याद करना है प्लस HNO3 ठीक है जी अपने रियक्शन करवाने है यह नहीं आपको इसकी डिटेल बताई यह इस रियक्शन के भी डिटेल नहीं बता रहा जो यह लिक रहा हूं बस यह आपको ऐसी याद कर लेना एक्जैम के लिए अगर डिटेल जानना चाहते हैं तो मैंने इसका लेक्शर है वो आपको सुनना होगा कि यह कैसे बनाए यह बटा आपका अलेक्टोफाइल है यह आपको रियक्शन याद करना एक्जैम के लिए अब आगे मेकनिजम बटा सेम है बिल्कुल सेम कोई फरक नहीं है जो मैंने इसाइलेशन का किया बस मैं जल्दी से कर रहा हूं यह यह जो आपको बेंजीन का रिंग नजर आ रहा है इसमें उन थर्ड मतब एक पाई बॉंड अटैक करेगा किस पर इस एनो टू पर क्योंकर एनो टू इस एलेक्ट्रोफाइल रिंग रप्चरोगा और यह बटा एनो टू आ गया है यह देखिए यह अंदर पाई बॉंड थ डालना नहीं भूलना और नेक्स्ट्रिप में क्या होता था बेटा कि जो आपके फर्स्ट्रिप में जो नेगटिव चीज़ बनी होगे यहां पर क्या है एच एसोफोर वान माइनस यह जो बटा है यह रियक्शन करेगा यह हाइडोजन पर और हाइडोजन अपने अपना अलेक्टोन जो है ना अंदर दे लेगा बिल्कुल बेटा सेम मेकनिजम है जो आपने भी उसके लिए किया है ना यह कैटलिस्ट रिजन बेट है अब बेटा आजए आगे अचा मैं आपको जल्दी से एक और भी बिता दू कि बेंजीन में इसे तरह क्लोरिनेशन भी होती है जी बेंजीन के अंदर अगर आप क्लोरिनेशन करवाना चाहते हैं इन दी प्रेजिंस आफ एल्सी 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 होना चाहिए जाए जगाना की याद कि है यह वने पेपर के लिए याद रिखने है यह नहीं याद रखने बिल्कुल याद रूखना है वह क्यों आपने पहले निकिया यह यह रिक्ष्टन मजें बताओ पहले जया इसे तरह अगर आप बेंजीन के अंदर ब्रोमीन ऐट कर कि सब्सक्राइए कि ये रिफ्लक्स क्या चीज़ वह वह विवताएं तर्टार रिफ्लक्स यह इस देगा पूछ रहे दोरा पूछे दरा है जी बेटा है जी बेटा कौन कुछ ने पूछ रहे है दोरा पूछें आप इस तरह का सिस्टम होता है देखे अपर यहां पर बैटा कंडेंसर लगावागा ऐसे करके को ऊपर से ओपन होगा ठीक है अब अपने और गनिक कंपाउंड को बैटा हीट करेंगे कहां से उसके बैपर बनेंगे लेकिन यह condenser जो होगा ना ये इन वैपर्स को दबारा cool down करेगा तो basically reflux में होता है कि आप अपने reaction को heat भी कर रहे हैं और उसको evaporate भी नहीं होने देए this is the heat under reflux ठीक है अब पर चलें next reaction पर आजए अच्छा बेंजीन addition reaction भी देगा अगर इस तरह दिया होने जी आपके पास यह अल्टरनेट डेवल सिंगल बॉंड और वो कहते ही hydrogen in the presence of nickel catalyst और हीट तो आप क्या करेंगे इसके बॉंड खतम कर देंगे यह देखें बस बॉंड खतम होगे हैं और hydrogen बेटा hydrogen हर carbon पर एड हो जाएगा हर carbon पर एक हाइड हो जाएगा तो इसका sir sometimes in the marking scheme it only says H2 and nickel catalyst but it doesn't say heat देना must है heat देना वो फिर आपको condition ही पूछ रहा होगा जाओ question के marks कम होंगे लेकिं हीट के बगार नहीं हो सकता हीट आपने लाजमी देनी है 250 degree Celsius sir and sometimes they say only platinum not nickel catalyst बड़ा आप addition में nickel यूज़ कर सकते हैं platinum यूज़ कर सकते हैं फ्लैडियम यूज़ कर सकते हैं तीनों वेसे जो मरज़ी लिग दें okay sir अच्छा बड़ा अब हम यह करते हैं कि बेंजीन के साथ अगर पहले से एक गुरुप लगा हुआ हुआ है तो second गुरुप किदर आएगा देखें substitute बेंजीन मतलब इसका यह है कि बेंजीन के साथ एक गुरुप लगा हुआ है पहले से for example यह जी बेंजीन इसके साथ यह हम कह देते हैं x लगा हुआ है यह x और आप एक और एलेक्ट्रोफाइल को इंट्रिउस करवाना चाहरे है इंटु दी बेंजीन रिंग तो यह एलेक्ट्रोफाइल किदर आयाएगा अब आपको कुछ पुजिशन याद देखने हैं यह जो एक्स इस कार्बन पर है यह कार्बन नमबर वन है यह कार्बन नमबर थरी और फाइफ को बेटा आप बोलते हैं महता पूजिशन और कार्बन नमबर वन और फूर वर को आप बोलते हैं पहरा पुजिशन तो आपको यह तीन पूजिशन याद रिखने हैं और तो महता ऑर ठीक है अब मैं यहाँ पर विटा एक इस ट्रैट्मेंट लिक ह देन इंकमिंग एलेक्ट्रोफाइल जो होगा जो बटा एलेक्ट्रोफाइल आ रहा है वह कहां पर आएगा विल एटेक एट तू फोर और सिक्स और तू और पर यह बात बड़ी इंपॉर्टेंट है कि मैंने लिख है कि अगर बेंजीन के साथ एलेक्ट्रोन डूनेटिंग ग या फोर पर या सिक्स पर इसकी फर्दर डिटेल मैंने नहीं बता रहा है अग्यों है लेकर अगर इलेक्ट्रों डूनेटिंग गुरॉप तो टूफोर इक्टिवेट हो जाएंग ठीक है अब तो six activate हो था होते हैं वह पर एक लाइन में लिख देता हूं सिंगल बांड़ी सिंगल बॉंड़िड ग्रूपस और इलेक्ट्रॉण डॉनेटिंग ग्रूप ऐसे ग्रूप जिसमें सिंगल बॉंड आ रहा है फॉर एक्जेंपल नहीं तो आगर बेंजीन के साथ अगर बेंजीन के साथ मैं उवेश लगा देता हूं तो बटा यह सारे सिंगल बॉंड़ है ये अपने अलेक्टरों बेंजीन डूनेटिंग को दे रहा है ये अरो डाउन वड़ आ रहा है मतलब इस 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 तरीके से अगर बेंजीन के साथ CH3 गूरूप लगा हूँ है CH3 तो आप देख सकते हैं CH3 के अंदर कोई डेबल बॉंड तो नहीं आ रहा है ना ये जो CH3 या 6 पर आएगा इसी त्रीके से अगर आपके पास इस तरह है कि यहां क्लॉरीन लगावे स्पोस त्टीक है इस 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 इलेक्ट्रों डूनेटिव एटम है ओए तो यह कहां से बाई एलेक्ट्रों डूनेटिंग होगे तो बैटा यह जो मैं बात बता रहा हूं यह सिरफ और सिरफ स्पैसिफिक है इन बेंजीन कि अगर बेंजीन के साथ ऐसे गुरूप लगे हुए तो अगर बेंजीन के साथ सिंगल बॉंड इट गूरूप है तो उनकी जो नेचर है वो चेंज हो रहती है वह एलेक्ट्रों डूनेटिंग बन जाते हैं लेकिन अगर जनरल आप से पूछा यदिया आए बेंजीन से हटके तो क्लोरीन कभी भी एलेक्ट्रों डुनेटिंग नहीं है जो बात है कि इस सुर्फ बेंजीन के लिए होगी कि अगर बेंजीन के साथ सिंगल बांडीन है तो एलेक्ट्रों डुनेट तो अब बैटा यह एलेक्ट्रोफाइल किदर आएंगे इन पॉजिशन पर आएंगे जी यह जो आपके तो फोर शिक्स तू फोर और सिक्स पॉजिशन था ठीक है अब हम एक इसकी एग्जेम्पल कर लेते हैं यह देखें यह जी अभी आपने नाइट्रेशन की थी ना बेंजीन में नाइट्रेशन मैं दुबारा करता हू कंसेंट्रेटिड नाइट्रिक एसिड लिया था आपके और कैटलिस क्या था कंसेंट्रेटिड सिल्फिरिक एसिड फिफ्टी फाइव डिगरी सेल्सियस ही आपने कहा थे यह नो टू बन जाएगा इधर और इस साथ में वाटर निकले अब देखें मैं क्या करने जा रहा मैं अब फीनोल वेट बेड़ा बेंजीन के साथ वेट लगा हो तो इसको क्या बोलते हैं फीनोल बोलते हैं ठीक है फीनोल के अंदर अगर मैंने नाइट्रेशन करनी है ना फीनोल के अंदर नाइट्रेशन अब वपर हेडिंग देंगे नाइट्रेशन इन फीनोल तो अगर Phenol के साथ Nitration Room Temperature پर देखें अब यह Electron Donating Group है This is Electron Donating मैंने कहे जब Electron Donating होगा तो ज़ो Second Electro-File होगा वो Ortho पर आएगा या Para पर आएगा तो आपकी मर्जी है आप यह इदर लगा दें या इदर लगा दें आपकी मर्जी है कि उपर वाला रियक्शन कंसेंट्रेटेटेड और हीट क्यों कि बेंजीन बहुत स्टेबल है नीचे देखें नाइट्रेशन ही हो रही है रूम टंबरेचर नो कैटलिस रीजन कि यह जो फिनोल है ना बिटा इस इस एलेक्ट्रों डूनेटिंग होने की वज़े से यह क्या कर है वो मैंने बिटा दूसरे लेक्शर में बताया है अब आप सुन सकते हैं डिटेल में लेकिन याद रखें कि एलेक्ट्रों डूनेटिंग ग्रूप इन पॉजिशन को एक्टिवेट कर देते हैं टू फॉर और सिक्स को इस पिए जो इलेक्ट्रोफाइल है वो इन पॉजि यह अब सेकिंड केस है बिटा अगर बेंजीन के साथ ऐसा गुरूप लगा हुआ है जिसमें डबल बॉन्ट आता है इसको आप कहते हैं एलेक्ट्रों विड ड्राइंग गुरूप इसका ऐरो देखें उपर की तरफ जा रहे हैं यह देखें मैं उपर ड्रॉप कि यह मैटा पॉजिशन यह बटा किस पॉजिशन को फेवर करेगा मैटा पॉजिशन मतलब 3 और 5 अब अब ज़रा देखिएगा कि NO2 में क्या होगा यह NO2 लगा हुआ है अगर आपने बैटा इसमें अलकाइलेशन करनी है न इन दी प्रेजन्स आफ एल्स्रियल 3 और हीट तो आप देखेंगे के यह जो आपका अलकाइल ग्रूप है यह इधर आएगगा जा यह इधर यह इस पॉजिशन पर लगाते है यह इस पॉजिशन प सबॉजगर नेगजर तो दो चीजए मैंने आपको बता दी अलेक्ट्रॉन डुनेटिंग ग्रूप फेवर करेगा और्थोFirst Para को और यह इसमीर ऑस अपस बेटा यह इसे करनी है चिए करेंगे जी अब जब इस तरह की सिच्चोएशन आजाएना कि एलेक्टरोन डुनेटिंग भी और विड़वाइंग भी अब देखें है उच एलेक्टरोन डुनेटिंग गूरूप जो होगा उसकी बेस पर डिसीयन करना है एलेक्टरोन डूनेटिंग नटू को नहीं देखना तो आप जो यहां बेटा 3H3 को इंट्रड्यूस करवाएंगे बेंजीन बिंग में वो आप OH की बेस पर करेंगे इलेक्टरॉन डुनेटिंग ग्रुप का डॉमिनेंट इफेक्ट होता है तो इस पर आप NO2 को इग्नोर करेंगे इलेक्टरॉन डुनेटिंग ग्रुप को देखेंगे और आप देखेंगे यहां पर क्या हो रहा है जी यह OH यह आपके पास NO2 तो ऐसी आएगा तो यहां से बेटा H को निकाल ले यह HCL निकल जाएगा और यह मिठायल इदर आजएगा तो सम्टाइम एक दो कुशन उसने इस तरह के विद्धियों ने अगर आपके पास बेटा इसका मैंने आपको डिटेल आंसर में आप से का एक और लेस्न में दिया हुए लेकिन जलती से सुन ले अगर इलेक्टरॉन विट ड्राइंग ग्रूप होगा ना बेंजीन में ऐसे यह लगावा इससरा तो मैंने इसकी नेचर क्या बताईए आपको जी एलेक्टरॉन विट ड्राइंग ग्रूप की ज़रा यह बताएं कि नेचर कि बताई यह इस अब यह क्या करेंगा देखें अब यह एक्ट्रॉन विड्राइंग है उपर खेंच लाए तो यह पाई लेक्ट्रॉन इधर चले जाएंगे उपर की तरफ जिए उपर जाएगा ना तो नाइटोजन तो पिटा अल्री चार बॉंड बनाया हो गाए देखें वाइन टू फ्री एन फॉर चार बॉंड पहले से बनाया है वे इस तो अब पांचवा बॉंड तो नहीं बना सकता डबल तो फॉरन क्या करेगा यह जो पाई बॉंड है यह इस ऑक्सिजन पर चला जाएगा और आपके पास एक निया रेजिनेटिंग यह वो ऊपर चलेगी है यहां चलेगी है इदर तो यहां पर डेफिशिंस्य आफ एलेक्ट्रॉन हुआ है यहां प्लस चार्ज आगए तो आपको रीजन समझानी चाहिए कि अगर एलेक्ट्रॉन विड ड्राइंग ग्रॉप लगा होगा ना तो यह जो आपका और्थो है औ इसे प्लस चार्ज इदर आजएगा मतलब यह हुआ कि एलेक्ट्रॉन विड ड्राइंग ग्रॉप बेसिकली करता क्या है कि और्थो पॉजिशन्स को और पैरा पॉजिशन्स के ओपर पॉजिटिव चार्ज क्रियेट कर देता है जिसके वरे से इलेक्ट्रॉफाइल इन और अगर एलेक्ट्रॉन डूनेटिंग है एलेक्ट्रॉन डूनेटिंग नेगटिव चार्ज बढ़ा रहा है तो वह भी अन्स्ट्र तो कर रहे हैं यही तो रीजन है कि आपने जो फिनॉल में फिनॉल में जो आपने नाइटरिजन की वह क्यूं रूम टेमरेशर पर होगी क्या फिनोल ने बंजीन को मजीद स्टेबलाइज किया या अनस्टेबल कर दिया बाया डूनेटिंग इट्स एलेक्ट्रों या लोन पेर ने सर मैं कंपैरिटिव ली बात करूंगा तब दोनों एक इतने अनस्टेबल होंगे ना कौन कौन दोनों एक डॉनेटिंग ग्रूप पूले इसका दोसे करता है क्योंकि एक नेगिटिव चार्ज है यह बहुत है कि बैंजीन के उपर अगर इलेक्ट्रों डॉनेटिंग है या एलेक्ट्रों विड ब्राइंग तो नेगिटिव चार्ज या पॉस्टिव चार्ज कहां ज्यादा आरहा है बसकि सिंपल सी रूल बैंजीन के रिंगे साथ मल्टिपल ग्रूप्स लगए होते हैं तो हम किसको प्रेफरेंस देके काउंटिंग वहां से स्टार्ट करते हैं बटा जिस तरह अगर बैंजीन के साथ यह है ना स्पोस्स चीडवलो एच और यह मिथाइल लगा है अब आप देखिए कि कौन सा ग आद रखेलें कि जोंसा गुरूप स्पैशल लेम देता है ना उसको आपने कार्बन नमबर 1 तो यह कार्बन 1,2 यह थ्री अद्री को थैमेडा त्री मिथाइल वेंजाईक एस ऐधें तो नृट नकुल को आपने कार्बन नमर वन रखना है क्योंकि ओफचिक वीजट टें क पूशने था अगर दो एक विड्रॉइंग गूप हो एक विड्रॉइंग गूर्फ प्रेफर करना है बस हमेशा अच्छा अच्छा जी एलेक्ट्रों डिया वह आपसे पूशता है जी के सी डवलो एच ठीक है जल्दी से देख लें यह इस तरह होगी कि आपने पहले बेंजी में अलकाइलेशन करनी है बेटा अलकाइलेशन एक मिथाईल गूर्प इंटर्ड्यूस करवाएंगे ठीक है आप यहां लिख देंगे कि यह एलकाइलेशन है और CH3CL है ALCL3 कैटलिस्ट है फिर बेटर देखें आपने क्या करना है अब वो बेंजोईक एसिट की तरफ जा रह को लखेगा हीट करेगा और फिर लिखेगा देंड एस्ट साफ है ऐक बात है कोई समझा नहीं है Staats airч and then acidified उसकी रिसन बता देता हूं कि तो acidified लिख रहे हैं लेकि पहले reaction समझ ले कि बेंजीन के साथ बेटा जब भी side chain लगी हो और आप ने उसकी oxidation करनी है तो वो benzoic acid में जाएगा हमेशा CWH और साथ जो hydrogen है वो water में चला जाएगा अगर इस तरह का case हो बेटा के लंबी chain लगी हो ऐसे करके तो फिर भी कोई मसला नहीं है आपने इस बेटा जब इसकी oxidation करनी है अलकलाइन के वनोफोर के साथ and heat तो क्या होगा ही जो carbon number one है ना इसकी oxidation करेंगे और आपने इसको benzoic acid में भेजना है और बाकी जो remaining carbon है बेटा उसके carbon dioxide और जो remaining hydrogen है उनके water बनाएगा ठीक है तो यह एक जीज़ यह होगी अब एक और जड़ा उस पर आज है मैटा अब थोड़ा से मैं आपको reaction की conversion बता दू जो आप से पूछ सकते हैं यह जी methyl benzine अगर तो बटा वो इस तना का question पूछें आप से chlorine AL-CL3 catalyst और heat तो आपने फिर क्या करना होगा Electrophilic substitution की तरफ जाना है क्योंकि आपको पता है CL2 और AL-CL3 जब भी reaction करते हैं न तो यह AL-CL4 minus बनाते हैं और CL plus बनाते हैं और CL plus is the electrophile और यहां substitution होगी क्या होगी substitution तो अब देखें अगर इस तरह उसने लिखा हुआ है और AL-CL3 लिखा हुआ है तो आपको इसमें कोई confusion नहीं होनी चाहिए आप इसको ऐसे कर देंगे CH3 और यह chloro methyl benzine और साथ में HCL लेकिन अगर उसने ऐसे लिखे हैं क्लोरीन UV light अब बटा याद रखें जब UV light आएगा ना तो यह आपको बड़ा important reaction याद करवा रहा है free radical substitution reaction फिर आपने benzine के hydrogens को नहीं चेड़ना फिर आपने जो alkyl chain है जो benzine के साथ alkyl chain है उनके hydrogens को के साथ reaction करना है तो अब reaction यह होने जा रहा है कि जो benzine के साथ CH2 लगा हुआ था वो अब CH2 CL होजएगा और HCL ब बड़ा वो alkyl जो chain है side chain है उसके hydrogens के साथ reaction करेगी लेकिन अगर chlorine with ALCL3 है तो फिर बड़ा वो किसके साथ reaction करेगा वो benzine के hydrogens के साथ reaction करेगा तो यह difference याद रखिएगा ठीक है और तीसरा अगर वो आपसे कहेगा जी आपने इसके oxidation करनी है तो वो मैंने भी आपको करवा बड़ा है एक बूस ने कालवन chain के अंदर उसकी addition करा दी और यूवी ड़ा मुझे सेंड करोगे ना इस तरह नहीं मुझे आप सेंड करोगे पिक्टर अभी सेंड कर दो वर्टसेप पर मैं देख रहा हूं ठीक है ठीक है मैटा मुझे भी सेंड कर दो इस तरह जबानी सही clear नहीं होगा अच्छा जी अब आगे आजाएं नेक्स मेरे यह चिर थोड़ा से लेंट थी बस यह एक दवार खत्म होज़ा आगे हम थोड़ा तेज करेंगे काम अब आजए फिनोल की ओपर जो फिनोल के रियक्शन कि याद रखें कि फिनोल इस लाइक लीस इसीडी की नेचर बिरा फिनोल जो है ना वो स्दाइकली एसीडी करें क्यों यह देखें अच्छा विए बनाते है बटा फैन ऑकसाइड इसको क्या बोलते है फेन ऑकसाइड और यह जी आपके पास फिनोल देखे एचाइन तो रिलीस कर रहा है यह ऐसी भी ठीक है अच्छा मैं बेटा को यह कुछ वो कुस्टिंस करा रहा हूं जो आपसे न वो रेलिव स्ट्रेंथ पूश रहा है एसीड की और यह कुस्टिंस आशकल बहुत आते हैं जिसमें वो आपसे ट्रेंथ पूश रहा होगा कौन स्ट्राइय रहे कौन भी कैसे रहे तुजरा ध्यान देखेगा इसमें आ कि इसे जो आप ब्लॉन पेह भी करेंट का अपने जब बैक वर जा रहें जो जो रिएक्शन रेडिली ली भैकल могov A इस्क принимal तो वो स्ट्रॉंग ऐसी अब के फैन उक्साइट नदर बिटा यह जो लोन पेर है आपको नजर आ रहा है यह लोन पेर डी लोकलाइज है यह इस तरह मूफ करेगा इंसाइड दी रिंग अब को बता है यह जब रिंग के मूफ करेगा यह देखिएगा इस तरह आपको बेंजीन के ओपर नगेटिव चार्ज यह लोन पेर नजर नहीं आ रहा है वह कहां चला गया वह पैटा पाइब ऑंडिंग के अंदर वो स्टेंद बेंजीन रिंग के अंदर डी लोकलाइज हो गया और नेगटिव चार्ज इदर जाएगा अब यह आप दिखिए नेगटि प्रोटॉन को गेंड नहीं कर सकते हैं अगर यह नेगटिव चार्ज इसी के ओपर होता तो यह इसको फोरण गेंड करके दोबारा फिनोल बना देता लेकिन यह नेगटिव चार्ज तो इसके ओपर रहा ही नहीं रीजन क्योंकि जो लोन पेर है वो बैटा रिंग के अंदर मूफ करना शुरू हो गया है डी लोकलाइज हो गया बेंजीन रिंग के अंदर जिसके वरह से फिनोकसाइड इस अनेबल टू अटेश प्रोटॉन ठीक है जिसके वैसे यह स्ट्रॉंगर एसीड होगा किसके मुकाबले में अलकोहल के मुकाबले में अगर आप अलकोहल को ब माइनस और एच प्लस अब बिटा यहां देखिएगा यहां पर पहली चीज़ की जो नेगेटिव चार्ज है यह मूवेबल नहीं है यह डी लोकलाइज नहीं है क्यों आगे पाई बॉन्ड इन नहीं है देखें यह चार्जेज यह लोन पेर वहां पर मूफ करते हैं जहां पर पाई बॉन्ड होते हैं तो एथोकसाइट में पाई बॉन्ड नहीं है और दूसरा एफेक्ट यह जो अलकायल गुरूप होता है इसकी नेचर क्या होती है इस इस एलेक्ट्रों डूनेटिंग जो होगा इस नेगिटिव चार्ज को बढ़ाएगा ना इस नेगिटिव च चार्ज बिंडरिंग के अंदर चला गया जबके नीचे एथोकसाइट में क्या हो रहा है कि जो अलकायल गुरूप है वो आपके अलेक्ट्रों डूनेटिंग होने की वरे से नेगिटिव चार्ज बढ़ा रहा है जिसकी वरे से बेटा यह जो एथोकसाइट है इट विल गे आइज एएज आइंब ओवच माइनस न Erik वाटर में घी ओप्र नेगटिव चार्ज जाइज बढ़ ऊरा ना यह नहीं होने को रहा है कि फैनॉक्साइट में बीह तो तो फिनोल को कंपरीजन हो तो फिनोल इस ट्रॉंगेस एसे एथनोल के अंदर इलेक्ट्रों डॉनेटिंग नेगटिव चार्ज को इंक्रीस कर रहा है और वाटर बेटा इनके दर्मियान में आएगा ठीक है बेटा मैं यह देखता हूं आपने मुझे सेंड टू किया पर देखो ना यह बड़ा सिंपल है उसने डबल बॉंड दिया हूए आपने मुझे वैसे इसका पिछला स्ट्रॉक्शर सेंड नहीं किया तो इसमें कार्बन चेन के साथ बेंजीन रिंग के साथ जो कार्बन है उसमें डबल बॉंड आ रहा है तो जब उसने ब्रोमीन एड इस तरह डबल बॉंड बनाया हुए फिर तो असानी है ना जब डबल बॉंड बना हुए तो अंडर्स्टूड है कि यहां यहां पर जो कार्बन कार्बन पाई बॉंड है वो टूट जाएगा और बरोमीन उसमें एड हो जाएगा तभी तो उसने कुछ नहीं लिखा ना यूवी लाइट और ना एल्सी एल्ट्री क्योंके अलकीम के अंदर तो अडिशन रियक्शन उसके बगार होती है विदाउट कैटलिस्ट कोई चीज़ आपको देनी नहीं पड़ती है अच्छे आप आगे आजए फिनोल के रियक्श फिनोल बिटा एने वूच से भी रियक्शन करता है दोनों से रियक्शन होगा जब सोडियम से रियक्शन होगा तो ये बनेगा ओने CH3, CH2, ONA, लेकिन फिनो, यह जो एथनोल है ना, CH3, CH2, OH, क्योंकि यह बेटा वीक ऐसीड है, यह बेटा वीक ऐसीड है, अलकोहल मैंने भी आपको उपर बताया है, वीक ऐसीड है, तो यह NaOH से रियक्शन नहीं करता, नो रियक्शन, तो यह आपने याद रखने हैं, या आग फिनोल और मैटल रियक्ट विद बोथ, फिनोल के साथ भी और किलकोहल के साथ भी, ठीक है, और फिनोल का आइजन्टिफिकेशन टेस्ट लास देख लेंगे, तो यह चप्टर खतम हो जाएगा, फिनोल का पीटा जो आजन्टिफिकेशन टेस्ट है, वो यह यह है, कि आप प्रॉमीन एड करें थ्री मोल्स अफ ब्रॉमीन क्योंके एलेक्ट्रोन डॉनेटिंग है विए टू फोर और सिक्स त्युन पोजिशन पर लग जाएगा और वाइट प्रेसिपिटेट बनाएगा वाइट प्रेसिपितेट ठीक है जी इस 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 फर फीनौ अब आज बाज तर्म उसने का था कि विद रिस्पेक्ट तो बेंजीन फिनोल क्या एलेक्टोफायल या पर न्यूक्लियोफायल उसने का था एलेक्ट्रोफायल आप एकस्पेंटर से थे कुछ चीज़ आप लोग छोड़ देते हैं मैं देख रहा हूं सेंड कर दें कार्बॉक्सिक एसिट की जरा स्ट्रेंट हमने देखनी है यहां पर यह मैं आपको बता रहा हूं कि यह जो ट्रेंट अभी हम डिसकस कर रहे हैं बड़े इंपॉर्टेंट है में भी कल आ जाए ठीक है इसलिए ध्यान से सुनें इसको जब भी बेटा आपको एसिट की स्ट्रेंट बतानी है ना दो चीज़ें बतानी है पहले तो आपको बताना है ओएच बांड कहां पर वीक हो रहा है चाहिए अच्छा बेटा यह देखें यह आपके पास आपको बेटा जब भी एसिट की स्ट्रेंट बतानी है तो आपको यह बताना है कि ओएच बांड कहां पर वीक है अब आप कहेंगे एक अच्छो से पहले एक और चीज़ समय लेगे तो कार्बुनाईल गूरूप होता है ने मेटा कि कार्बुनाईल इस वेरी स्ट्रॉंग एलेक्टरॉन विड्ड्राइंग गूरूप होता है ठीक है और याद रखें बटा कि जो एलेक्ट्रोन विड्ड्राइंग ग्रूप होते हैं ये एलेक्ट्रोन विड्ड्राइंग ग्रूप क्या करते हैं एलेक्ट्रोन खेंचते हैं ये सीडेबल बॉन्ड ओ इन एलेक्ट्रोन को भी खेंच रहे जो कार्बन ऑक्सिजन के दरमयान है औ तो आप गर विटा वपर कार्भागॉसलिक एसिट में देखें एठनौिक एसिट में तो एक सी डेवल बॉट O है जो के O.H. बॉट को वीग कर नहा कि लेक हैं लेकर अगर आप नीचे कलोरो एठनौिक एसिट में देखें तो यहां पर बेटा एक तो C double bond O है जो OH को weak कर रहा है लेकिन उसके साथ साथ एक chlorine भी तो है जो OH bond को further weak कर रहा है क्योंकि chlorine is electro negative, chlorine क्या है, electro negative है, तो नीचे दो electron with drying group हैं जो के OH bond को weak कर रहे हैं, तो अब आपको बताना होगा कि OH bond कहां पर जादा weak है, तो definitely chloro ethanoic acid में OH bond is more weaker, तो यह readily proton lose करेगा, C double bond O, O negative और H plus, जब क्यों पर क्या होगा जी, CH3, C double bond O, O minus और H plus, पहली बात को आपने यह बता दी ठीक है, कि weakening of OH bond, दूसरी बात बेट अब यहां पर explain करेंगे, वो यह कि अब यह जो oxygen के ओपर negative charge है, दोनों cases में, कहां पर negative charge जादा है, कहां पर काम है, definitely जहां जादा होगा, वो proton को readily gain करके backward जाएगा और वो weaker acid होगा, और जहां पर बेटा negative charge कम होगा, वो proton को readily gain नहीं करेगा, और वो stronger acid होगा, तो आप यह बताएंगे, कि कार्बनाइल तो दोनों में इसको छोड़ दें, लेकिन जो chloro-o-ethon-oic acid है, उसमें chlorine क्या कर रहा है, chlorine is electronegative ना, तो chlorine क्या करेगा, इस negative charge को अपनी तरफ attract करेगा, इस negative charge को less concentrate करेगा, जब अपनी तरफ खेंचेगा, तो यह negative charge कम हो जाएगा और जब यह negative charge कम होगा तो वो proton को इतना readily gain नहीं करेगा, इस लिए chloro-ethon-oic acid ज्यादा stronger acid होगा, इस तरह बेटा अगर di-cloro होगा, तो और stronger हो जाएगा, tri-cloro होगा, तो और stronger acid होगा, इसके बाद बड़ा ही important बाद भी बताने लगा, दो ऐसे carboxlic acid है, जिनकी oxidation हो जाती है, उसमें से नाम नोट कर ले, एक carboxlic acid है, methanoic acid, कि अगर आप इनकी oxidation करेंगे ना, तो यह किसमें जाएगा carbon dioxide में और water में, और इस किसे दूसरा बेटा, इथेन डायोइक acid, यह भी एक ऐसा carboxlic acid है, कि आप अगर इसकी oxidation करें, तो यह carbon dioxide water में जाएगा, without any reason आप इन दोनों के नाम याद रखेंगे, नीचे वाले को कहते है, इथेन डायोइक acid, और उपर वाले को बेटा बोलते है, methanoic acid, कि यह दो ऐसे carboxlic acid है, जिनकी oxidation हो जाती है, ठीक है, अब आज हैं बेटा, आप, acyl chloride, कि कारboxlic acid से acyl chloride कैसे बनाते हैं, जल्दी से बता देता हूँ, इसाइल तो भी हमने पढ़ा ना, acyl क्या होता है, कि जब alkyl group और carbonyl group अकठे attach हो रहे हैं, उसको acyl बोलते हैं, तो carboxlic acid से acyl बनता है, यह आपके पास बेटा, carboxlic है, carboxlic less reactive होता है, ठीक है, acyl is more reactive, याद रखिएगा, acyl is more reactive, तीन तरीके हैं, PCL3 से, PCL5 से, और SOCL2 से, PCL3 में आप heat करेंगे, बाकियों में heat नहीं करेंगे, तो क्या होगा बेटा, हर reaction में आप देखिएगा, कि OH की जगा CL आजाएगा बस, CH3, C double bond OCL, यहाँ पर भी CH3, C double bond OCL, और SOCL2 के अंदर भी CH3, C double bond OCL, अचा अब देखें, acyl क्यों reactive होते हैं, इसकी reason सुनने, यह acyl है, acyl के मैंने आपको क्या निशानी बताईए बटा, acyl की निशानी यह बताईए है, कि कार्बनाइल के साथ क्या लगा होगा, कार्बनाइल के लिए होते हैं, क्योंकि यह जो कार्बनाइल कार्बन है ना, इसके उपर positive charge है, और इसके ऊपर देखें, oxygen electronegative, right side पर देखें, chlorine electronegative, तो यह बोथ electronegative atom, जो oxygen और chlorine है, यह कार्बन को क्या बना रहे है, कार्बन को बहुत ज़्यादा electrophilic बना रहे है, क्योंकि देखें, oxygen भी कार्बनाइल कार्बन के electron खेंच रहे, chlorine भी कार्बनाइल कार्बन के electron खेंच रहे, तो यह दो electronegative atom, कार्बनाइल कार्बन को बहुत ज़्यादा electrophilic बना रहे है, जिसके बरहे हैं, कोई भी weaker nucleophile बेटा, कोई weaker nucleophile जो होगा, वो भी readily इसकी तरफ attract हो जाएगा, क्योंक अच्छा अगर benzoic acid होगा ना तो उसको भी convert करने के यह method है, उसके लिए कोई निया method नहीं है, अगर इस तरह होगा, ना C double bond OOH, जी बेटा, जार आपने अपने अपर metanoi के सिर्वली बात बताएए, वो कोई भी oxidizing agent, chem and of four, tolerance, filling, कोई किसी के साथ भी oxidation करेंगा, ने, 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 इसके लिए बेटा, आपने, जो oxidizing agent, use करना है, वो है, failing solution, tolerance reagent, ये use कर सकते हैं, chem and of four use कर सकते हैं, और आप इसके लिए, जी बेटा, कोई भी use कर सकते हैं, सारे, ठीक है, मैं आपको फिर बता देता हूँ, कि बेटा, इसके लिए आप failing solution, tolerance reagent, और अगर ये कर रहे हैं, जो week हैं, तो फिर जो stronger हैं, मतलब के अमनोफ और के टू सी आर टू सेवन, वो तो करेंगी, करेंगी, राइट, अच्छा वेटा, आप आगे हाजएंजी, जी देखें, ये जो benzoic acid है, इस benzoic acid को benzoil koloride में convert करने के वही तीन method है, PCL 5, PCL 3 और SOCL 2, नेक्स्ट, आपको एक सीज अंड करनी है, वो मैं बार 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 बता रहा हूं कि जो acyl halide है, ये बहुत reactive होते हैं, acyl halides are very reactive, ठीक है, अब इसके reactive होने का proof ये है, कि अगर आप इनका water से reaction करवाएं ना, ये hydrolysis, बैटा hydrolysis का मतलब होता है reaction with water, मैं heading दे रहा हूं यहाँ पर, hydrolysis of acyl chloride, बैटा हम इस तरह करत ब्रेक ले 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 थे, ताकि आप लोग भी थोड़ा से फ्रेश हो जाएं,